तो कैसे आप लोग, उम्मीद है अच्छे होंगे। चौथा टेस्ट, रांची का मैदान, और मजा आ गया देख के जिस तरीके से हमारे डेब्यूटेंट ध्रुव जुरेल की जो बल्लेबाजी हुई, इंप्रेस्ड। मतलब कहते हैं इसे ना कि मौके पे चौका मारना, यहां छक्का मार दिया ध्रुव जुरेल ने, क्योंकि हमें पता है कि उन्हें क्यों मौका मिला है, क्योंकि लगातार जिस तरीके से केएस भरत को मौका मिला वो फ्लॉप रहे और ऋषभ पंत इंजर्ड है, जिसकी वजह से इनको मौका मिला और मौके को पूरा ग्रैब किया और दिखा दिया कि प्रतिभा बहुत दमदार है इस खिलाड़ी में। खैर मैच के ऊपर आ जाते हैं। आ, पहले England बल्लेबाजी करने आए, फर्स्ट इनिंग में बहुत बड़ा स्कोर लगा दिया और उसके कारण रहे रूट। जो रूट की बल्लेबाजी ये पूरे सीरीज में पहली बार देखने को मिला और ये इकलौता शतक जो इस मैच में आया वो रूट के बल्ले से आया। इसका कारण कहीं ना कहीं बुमराह भी कहे जा रहे, क्योंकि जसप्रीत बुमराह और रूट की जब राइवलरी होती है, क्योंकि लगातार इस सीरीज में आउट करते हुए आए और उनके आगे बिल्कुल भी नहीं चलती रूट की, कहीं ना कहीं एकदम नर्वस हो जाते हैं। वही चीज परफॉर्मेंस में भी देखने को मिलती कि लगातार फ्लॉप प्रदर्शन रहा है, क्योंकि बुमराह सामने आते ही उनके हाथ पैर फूल जाते थे और इस मैच में बुमराह रेस्ट कर रहे थे, नहीं खेल रहे थे और पूरा फायदा उठाया जो रूट ने। पहली इनिंग में ही not out शतक ठोक दिया, मतलब कोई आउट ही नहीं कर पाया। india ने 10 विकेट जो सामने वाले थे सब गिरा दिए, पर रूट नहीं टिके रहे भाई, जड़ एकदम मजबूत खड़ा रहा और इसी के बदौलत रांची के ऐसे मैदान पे जहां पे बल्लेबाजों के लिए बहुत संघर्ष है, वहां अच्छा खासा स्कोर कर गई थी England.
क्यों हिला डाला ना?
फिर india आई और india की भी शुरुआत कहीं ना कहीं मैं कहूंगा काफी इंप्रेसिव थी, क्योंकि जायसवाल जिन पे भरोसा था वो अच्छे खासे बल्लेबाजी करते हुए नजर आए और रजत पाटीदार जिनको ये मौका मिला था बहुत निराश किया। भाई रजत पाटीदार, भाई आपको इतना बड़ा प्लेटफॉर्म मिलता है, india जैसी टीम में आप खेल रहे हो जहां पे स्ट्रगल है भाई, किस्मत वाले वहां पे खेल पाते हैं, आपको मौका मिला और वो भी एक मैच नहीं दो दो मैच में, और फ्लॉप पे फ्लॉप, बंदा बिल्कुल भी इंप्रेस नहीं किया।
मजा ही नहीं आया।
मतलब ऐसा लग ही नहीं रहा था कि ये बंदा कहीं, ठीक है मानता हूं स्टार्टिंग दौर है, आपको आ, वो चीजें नर्वसनेस और वो कॉन्फिडेंस नहीं आती, लेकिन भाई मौका तो ऐसे ही होता है ना, मौके पे चौका नहीं मारोगे तो कैसे बात बनेगी। सरफराज खान जो दूसरा मैच खेल रहे थे, पहले मैच में उनका डंका बोला था और वायरल पर्सनैलिटी बन गए थे और दिखाया था दमखम, इस मैच में फ्लॉप रहे, फर्स्ट इनिंग में बहुत जल्दी आउट हो गए, 14 का स्कोर पे उनका विकेट गिर गया और वहां लग रहा था कि कहीं ना कहीं एक बड़ी लीड ले लेगी England की टीम, लेकिन क्योंकि ध्रुव जुरेल आए और छाए, अकेला बंदा टेलेंडर्स यानी कि गेंदबाजों के साथ बल्लेबाजी करता हुआ नजर आया, विस्फोटक बल्लेबाजी दिखाई और 90 रन पे उनका विकेट गिरा।
रुको जरा।
लेकिन उससे पहले जो वो पूरा गेम चला ना, वो इनिंग सबको इंप्रेस करा और बताया कि इस बंदे में दम है।
मजा आया।
वाकई क्या खेला है बंदा यार, मतलब आ, एक तरफ से विकेट गिर रहे हैं, आपको दिख रहा है कि सामने कभी भी विकेट गिर सकता है और वो आउट हुए तो दसवें प्लेयर के साथ आपको बल्ला चलाना होता है और उसी अंदाज से खेले, कहीं ना कहीं वेल शतक डिजर्व करते थे और अगर एक अच्छा या फिर और विकेट होते तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ध्रुव जुरेल और भी संभल के खेलते और वो शतक को कंप्लीट करते, लेकिन वहां पे ऑप्शन ही नहीं था उनके पास आ, क्योंकि एक से एक विकेट गिरते चले गए, कोई भी पार्टनरशिप बिल्ड नहीं हुआ। और वहां कहीं ना कहीं जादू भी चला था। बशीर कमाल का स्पिनर और England के लिए मुझे लगता है कि भविष्य बहुत उज्जवल है इनके लिए, क्योंकि पांच विकेट निकाले थे, इंप्रेस करके रख दिया। और जिस तरीके से वो बॉलिंग कर रहे थे, कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि बहुत ही खतरनाक और एक स्पेशलिस्ट जो गेंदबाज जो England के पास हमेशा से स्पिन डिपार्टमेंट में कमी रहती है उसको कंप्लीट करते हुए नजर आए और वहां पे पांच विकेट लेके उन्होंने कमाल किया और 46 रनों का कहीं ना कहीं लीड दिलाया England को। अब सेकेंड इनिंग की बारी थी, लेकिन वहां पे indianteam फाइट बैक के लिए तैयार थी। indianteam ने ऐसी गेंदबाजी की, स्पिन डिपार्टमेंट खासकर अश्विन और कुलदीप यादव ने संभलने का मौका ही नहीं दिया। क्रॉली ने एक 50 प्लस स्कोर बनाया, उसके बाद कोई भी ऐसा बल्लेबाज टिका नहीं। 145 रन पे पूरी टीम बिखेर दी सेकेंड इनिंग England की और इसके कहीं ना कहीं पूरे पूरा क्रेडिट जाता है कुलदीप यादव और अश्विन। अश्विन ने पांच विकेट लिए, कुलदीप यादव ने चार विकेट लिए और यहां पे एक सौ बानवे रन का टारगेट मिला था india के पास, जो कि हमें लग रहा था काफी क्वाइट इजी टारगेट है। और india जिस तरीके की बल्लेबाजी और स्टार बल्लेबाज रहते हैं, जैसे कि जायसवाल है, rohit sharma है, कहीं ना कहीं आपको जुरेल भी जिस तरीके से पहले इनिंग में इंप्रेस करके गए थे, हमें लग रहा था कि आसानी से हो जाएगा, पर ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि ये पिच इतना ज्यादा मुश्किल हो चुका था कि लगातार सर्टेन इंटरवल पे विकेट गिरते चले गए। जिस जायसवाल को हमने देखा पहले इनिंग में और ये पूरे सीरीज में खेलते हुए उनका विकेट बहुत जल्दी गिर गया, लेकिन कप्तान rohit sharma ने इस पिच को समझ लिया और सबको बोला भी कि भाई यहां पे हिट मत मारो, बल्ला चलाओगे तो चले जाओगे, यहां पे आपको सिंगल डबल और चालाकी से गैप ढूंढ के आपको रन निकालने होंगे, क्योंकि ये रन इतना मुश्किल होने वाला है, ये पता चल गया था पिच के हिसाब से, क्योंकि जिस तरीके से स्पिन गेंद को खेलना बहुत मुश्किल हो गया था, वहां किसी के भी बस की नहीं लग रही थी और ऐसा लग रहा था कि पूरा हावी हो चुका है स्पिन डिपार्टमेंट। और वो बशीर जिस तरीके से गेंदबाजी कर रहे थे, कमाल के टच में थे और रेगुलर इंटरवल में स्टार्टिंग में विकेट गिरा भी, rohit sharma की 50 आई, लेकिन रजत पाटीदार फिर से फ्लॉप रहे, जडेजा आउट हो गए चार रन के स्कोर पे, सरफराज खान आउट हो गए जो कि खाता ही नहीं खोल पाए। और कहीं ना कहीं लग रहा था कि भाई पाँच विकेट गिर गए और नब्बे रन के लगभग तो अभी भी बाकी है, आपके पास अब बॉलर आने वाले हैं। शुभमन गिल एक तरफ से खड़े थे, लेकिन वहाँ पे ध्रुव जुरैल के बाद सिर्फ बॉलर्स थे।
मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है।
और अगर एक विकेट गिरता india बिल्कुल ये मैच गवा सकती थी। और वहाँ से England को भी एक उम्मीद जग गई थी कि भैया इस मैच को निकालने का मौका है और ये दो से दो मतलब चार मैचों की सीरीज में टू टू टाई कर देंगे।
अच्छा।
लेकिन ध्रुव जुरैल ने और शुभमन गिल ने उनके मंसूबों पे पानी फेर दिया और दोनों ने पिच के और हालातों को जायजा लिया और समझ गए कि हाँ संभल के सिंगल डबल में डील करना होगा, गेम को और क्लोज लेके जाना होगा और हमारे बाद कोई विकेट नहीं है। तो दोनों ने संभल के बल्लेबाजी की और उसके बाद एक भी विकेट नहीं दिया और जिता के ये पार्टनरशिप वापस आ गई, जो कि कमाल का परफॉर्मेंस कहूँगा। कहीं ना कहीं शुभमन गिल जिस तरीके से लगातार आउट ऑफ फॉर्म चल रहे थे, एक शतक आया था, लेकिन मुझे लगता है कि उससे भी ये बड़ी पारी थी। ये 50 प्लस जो उन्होंने स्कोर किया ना, एक इंपॉर्टेंट टाइम पे, उस ऐसे पिच पे जहाँ पे सिंगल निकालना मुश्किल हो रहा था, गेंदबाजी में स्पिन की बात करूँ तो बॉल समझ ही नहीं आ रही थी कब कहाँ से कैसे टर्न हो जाए, तो ये स्पेशल नॉक था और ये कहीं ना कहीं कई शतकों के बराबर है।
सही बात है।
और यहाँ से इजीली जुरेल के साथ मिलकर पार्टनरशिप ने गेम को निकाल दिया और india ये सीरीज तीन एक से जीत चुकी है। मतलब पाँच मैच का सीरीज है, लेकिन अब वो मैच का कोई भी परिणाम आए फर्क नहीं पड़ता क्योंकि सीरीज हम लोग जीत चुके हैं। इसी के साथ कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि टेस्ट सीरीज हमने इस नए साल में दो दो जीत चुके हैं, तो शुरुआत अच्छी हुई है और वर्ल्ड कप भी है टी ट्वेंटी, तो उम्मीद यही करेंगे कि इसी तरीके से ये साल जाए इंडियन cricket के लिए और हम सबको खुशी के और भी पल मिलते रहें। बाकी आप बता सकते हो क्या लगता है किस तरीके से आपको इंप्रेस किया है ध्रुव जुरेल ने। मुझे लगता है कि स्पेशल क्लास टैलेंट है और स्पेशल प्लेयर है। खासकर मैं अगर बात करूँ उनकी कीपरिंग की भी ना, बेहतरीन लाजवाब कीपरिंग की है, इंप्रेस किया है और बताया है कि क्यों दम रखते हैं। और खासकर जब लास्ट में आप प्रेशर सिचुएशन में उनकी बल्लेबाजी दोनों ही इनिंग में आई थी और दोनों ही इनिंग में बखूबी निखर के आए, उभर के आए, तो कमाल का टैलेंट। जो भी राय आप कमेंट में दे सकते हैं। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बाय।